अप्सट्राइब एट अब अकाउंट में चलू करेंगे अपना अग्ला चिटर अकाउंट का मार कर देना उधर रहा ऊब कि लोगे पाइटनर शीप हुआ है हुआ है है हुआ है है कि एक सब्सक्राइब कहा जाए तो यह चेप्टर एक चेप्टर नहीं एक तरीके से पूरी यूनिट बनी हुई है पाटनर्शिप की इसमें से टोटल आपको आता दस और कितना 20 30 40 करीवन 40 नंबर का आता इसके अंदर सा को डिमाक्स का आएगा कि पाटनर्शिप में से हैं तो वह पाटनर्शिप के बारे में समझना है था कि होता क्या है कि क्या होता पार्टनर्शिप साजेदारी है और दो से जाना होना तो भोस्तारी जगा पर रहते हैं लेकिन होता क्या जब साजेदारी से पता तरहा पार्टनर्शिप पार्टनर्शिप कर लिए पार्टनर्शिप मतलब दोनों का सयोग यहसा व्यक्त साजेष जो दो या धो से ज्यादा लोगों के सयोग से चलता है एक एंसे को पार्टनर्शिप पॉर्ठनर्शिप पिपार्णर्शिप cierto, कोची जाने चाहिए सबसे पेलाना चाहिए तो और मोड़ पीपल दो या दो से ज़्यादा लोग इसका अब्जेक्ट क्या होता है अर्निंग प्रोफिट कि लाब कमाने का उद्देश जब दो या दो से जदा कड्रा लोग किसी वियपार में एक साथ कार्य करते करते हैं प्रोफिट कमाते इस प्रोफिट को आपस में शेयर करते हैं तो यह आता है पार्टनर्सिप इस पार्टनर्सिप एक तो मतलग इस द्रशाई को चलाने के लिए भी कुस्त नियम कानुन बनाये गए यह बनाये थे अंग्रे जोने 1932 में 1932 में इसले अधिनियम का नामी रख दिया दा पार्टनर्शिप एक 1932 साजेदारी अधिनियम 1932 कि अगर यह चेप्टर ही सबसे इंपोर्टेंट है जो अभी आपका रहो बाकी के चार चेप्टर इसको पर बेश है अग्राइब इसकी डेफिनेशन डिफाइन किये सेक्शन फोर में देखो निकालो एक बुक वो सामने रख जोगी मनेज भी इसको इस तरफ कर लो कि अग्राइब अग्राइब आपकी कोई दिखत ने यह लिखा अग्राइब आपकी बुक नाशेरा मटाऊ यह बुक आप इनको देख लो और आप दोने इसमें स्टेख लो और आप दोने स्टेख लो ठीक है तो यह को क्या का इसमें मतलब कोई केस आता है तो जज़ क्या ओपन करेगा पार्टनर्शिप एक 1932 उसमें स्क्शन 4 में कहेगा वो देखेगा कि बिजनेस पार्टनर्शिप में आ रहा है या नहीं आ रहा है तो देख उसमें कहला दा रिलेशन बिट्मिन टू और मॉर परसंदो या दो से ज्याद को बाटने के लिए सेमत हुए सेमत हुए के रिट वाई बाई बाई ऑल पार्टनर जिसका संचालन जिस भीवाब व्यापाड को सभी पार्टनर या उन सब के भी आपके कोई एक पार्टनर चला रहा है तो यसे बिजनेस को हम क्या बोलेंगे पार्टनर सी बिजनेस सभी च ला सकता है उनके व्यादपवे केसे होगा लाहिक आपने एक मेडिकल खोली चार वंदे आप सबने सुचा हम दो-दो-दो-लाक रुपे मिलाते हैं आट लाक रुपे में ए बीचीज़ डी चार पार्टनर चैनल दो-लाक रुपे एक पार्टनर ने लगाया तो आट लाक अब जो डी है यह एक पिछले दस साथ से मेडिकल लाइन में काम कर रहा था उसको मेडिकल मेडिसिस का अतना नोलेज है कि आपने इन तीनों ने इसके वरोस्ते बिजनेस चालू करा आपको पता ही ने उसने बोला सड़दत की गोली और आपने कोई पेड़दर्द की गोली अब कर लेंगे बाकि अट्वाड़ कोने इस चारों को नोलेज है तो चारों चला सकते हैं यह किसी एक को तो इन तीनों के भ्याब पर यह चला सकता है जा रखना तो पार्टनर्सिप इसका मतलब एनिंटिक फ्यूचर में लड़ी हो यार बिजनस में अकेले ने ही चलाया प्रोफिट में अकेले ने कमाया यह तो पुरा प्रोफिट में रखूंगा जच क्या वो लगा नहीं पार्टनर सी डेफिनेशन में क्या रहा है कि सब चला सकते आप तीनों के भ्याद पर आप ही चला रहे हो तो पार्टनर इसा माना जाएगा इस बिजनेस के मालिक आप चार तो आपको पता होना चाहिए हिंदी मीडियम में भी लिखा है साजेदारी अधिनियाम 1932 की धाराचार का निसा साजेदारी अनुभन दो या दो से जादा व्यक्तियों के बीचम परस पर ऐसा अनुभन है जो किसी एसे लाप को बाटने के लिए सेमत है जिसका संचालन सभी लिखे द्वारा या उनके विखाब पर किसी एक व्यक्ति द्वारा किया जा रहा है तो यहीं डेफिनेशन देनी पड़ेगी आपको कि अब पार्टनर्सिप को जन्म होगा के सा था एक बंदा जब भी बिजनेस चालू करेगा हमेसा हिलोस में जाएगा बहुत कम चांसे रहते हैं कि अकेला बंदा प्रोफिट में भी चली गया तो उसके पर प्रेशर भूत रहेगा बिजनेस करना अपन बात पढ़नी रहे अपन प्रेक्सिकली बात कर रहे अगर आप बिजनेस लाइन में जाना चाहते हो तो कोशिश करना कि आपके साथ एक प बहुत करना बात करना बात करना पर अब नहीं कर सकता हूं तो मैंने क्या कर आपके पास साथ कुछ पार्टनर जोड़ लिये ताकि मेरा बागी का प्रेशर क्या करें वह समाल ले तो द्यान रखना बठाव पार्टनर सिप जो इस वल बिजनेस एकल व्याप्षा यह इसमें भू सारी प्रोब्लम साती थी इसको चलाना प्रोफिट है रिस्की की भी प्रोब्लम रहती थी बिजनेस को में बहार भी आपको क्या करना पड़ता था वह सारे मेंजमेंट यह इसे कौंटेक करना रहता है तो एकल व्यापार यह सिंगल बिजनेस से इसमें बहुसी प्रोब्लम को दूर करने के लिए पार्टनरसिप बिजनेस का जन्म हुआ है जाज़दारी का इस बिजनेस को दिखा घया बादनप मिल कर सकते हैं है कि तो नौद में इस कि व्यापार कौ चालू करने से लिके बंड करने तक कि साथे लिगल रिखे भूरू बेरपार चालू केसे होगा किया क्या अन्वा इस्टिब्यूकर तो केसे होगा और जब बिजनेस स्ट्रथ πन होगा तो कीस डिशल्ब्युटर होगा जब पूर देखोगे पार्ट्णरशिब रिडूर defol其實 देखेगे पुछ यह कारें तो जब भी फूचर में आपको पार्टनर्शिप चालू करोगे तो आपको कुछ भी प्रॉब्लम होगे तो आप क्या देखो के पार्टनर्शिप एक्ट और अभी हम पढ़ लहेंगे तो देखने की ज़ुरत नहीं पढ़ेंगे विशिष्टा क्या इसकी साज़ारी व्यपार की विशिष्टा है सबसे पहली विशिष्टा लीगाल एग्रिमेंट सबसे बड़ी विशिष्टा है भी मतला वेद अनुवंद होना चाहिए है अब आप तीनों नंते बिजनस चालो कर लिया पता चला बम बनावर वेट के पाटनर सी बिजनस है तो यह अनुबन के सा ओगया अवेद अनुबन हो गया अब आप यह नहीं बोलोगे इसकी डिफिनेशन में आगया दो याँ दो सजाना लोग सात्य बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस तो दो तरीके से वेद और अवेद दून होते हैं कि दारू सप्लाइग कर रहे हो मडर किस पाड़ी लेली है ना बंब बना रहे हो कुछ भी ऐसे इलिगल काम कर रहे हो आप बूर हम पाट नसीप है कि चला पन तो साथ में मिलके बंब बनाएंगे फोड़ेंगे जो भी प्रॉफिट होगा आपसे बाट लेंगे यह नहीं कर सक हो सकता है और मोखिक भी हो सकता है वह कित्ती बड़ी चीज़ें दिए उन्होंने बोलाओ भाई आज तक अभी लड़ाई नहीं हुई आपस है ना बच्पन साथ रेकुछ यह से दोस्ते आपकी कि आज तक अभी लड़ाई नहीं होगी एक दूसरे से मिलके काम करेंगे तो अगर बच गया कोंट्रेक्ट के पेसे बच गया अपने दीड़ी जो रहती है वह बच गया अगर आपको विश्वास से आए एक दूसरे से कि जो आपका पार्टनर बना वो सही है और आपके फूचर में कोई लड़ाई नहीं होगी तो आप इसको और भरवल कर सकते हो बोल है कि चलो अपन तीनों पार्टनर एक काम करेंगे बिजनेस पर जो भी प्रोफिट होगा मैं आधा रखूंगा और बागी का आधा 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 आप दोनों रखूंगे तो यह क्या हो गया बढ़वत सब्सक्राइब लेकिन अगर आपको लग रहा कि फूचर में लड़ाई हो सकती है तो आप रिटन करवा सकते उसका एक नम्मर का अब्जेक्टिव डेफिनेटली आपको कही ना कहीं मिलेगा कि साज्यदारी अनुवन डेट डेट डे से मतलब क्या है लिखी तेवा मोखिक हो सकता है दा पार्टनर्शिप एग्रिमेंट इस डेट डेटन एंड बढ़वल मतलब ऑप्शनल है इच्छा पड़े ना कंपल्सर ही नहीं कि आपको डेटन में ही करवाना पड़ेगा अपन इच्छा पर कर सकते हैं दूसरा है हाँ हाँ है कि प्रोफिट फ्रॉं में बिजनेश चलो दोरों साथ में पाड़नर्शिप चालो करी पता चला बोड़े को रास्ता पाड़ करा रहे हो आप अना आतों को खाना खिला रहे हो मतलब यह जो भी कर रहो आप समाश सेवा कर रह अगर उसके कुछ प्रोफिट ही नहीं हो रहा तो यह कि बिजनेश पाड़नर्शिप कर रहे है दो रादा लोग साथ में काम भी कर रहे है लेकिन इसका अग्जेक्ट क्या प्रोफिट अर्निंग होना चाहिए कि ऐगर आपके बिस्टिस्टे से आपको प्रॉफित नहीं हो रहा तो ये पार्टनर्छी बिज्ञेस्ट के डेफिनेशन से बाहर हो जाएगा मतलब इनका में अबब्जेट्ट क्या होता ऊर्निंग प्रॉफित होता् , प्रॉफित फॉफित स्टिन्छ अघ्ली lad, heavily किस रेशो में भी अपना आगे देखें कि नंबर ऑफ पार्टनर कि यह है इसको बाटना मतलब डेविज नहीं देगा अगला पॉइंट वह देदिया है कर लें नंबर ऑफ पार्टनर कि एक पार्टनर्शीप में कम से कम दो और मेक्जिमम पचास बंदे पार्टनर्स हो सकते आपके इसमें 20 लिखा होगा बहुतार को बुक्त में उसको सुधार लो बेटा हालाग इंग्लिश मीडियम में ज्यादा डिस्क्राइब नहीं किया है मैं आपको बता दे था दिस्क्रिप्स पेले जब पार्टनर्शीप एक था उसमें अमेड्मन नहीं था उसमें क्या था कम से कम दो लोग और मैकेजिमअं बीस लोग और डिनरी भिजनेस चालू कर सकतें मैं को समाने बिजनेस है तो तो कम से कम दो लोग पाटनर बन सकते मैक जिमत बीश लो लेकिन बेंकिंग कि अगर आप मिलके कोई प्राइवीड बैंक खोल रहे को जैसे अच्षिए श्क्री तो आपने क्या कर आप फ्रेंचाइज जी लिए जो भी लिगर कर वही है और मेक्जिमाम उसके कित्टे 10 होनर हो सकते थे मतलब वह एक पार्टनर्शी बिजनेस है बेंकिंग की ड्रेस्ट्री में कित्टे थे मिनिमम दो और मेक्जिमा दस है अपना नाइंटीन ठर्टी टू की बात करें 1932 की अज्यादी की पहले उसका में हमारे देश की आवाजी कम थी तो मेक्जिमाम बीच रखे थे जब से मोधिर आया है कंपनी से टू थाउसन ठर्टीन इंट्रूड्यूश करा उन्होंने पहले कंपनी से लगता था उन्न पाटनर्शीप में मिनिममम दो और मेक्जिममम 50 लोग पाटनर बन सकते हैं समझे सायार कि संक्या कम से कम दो मेक्जिममम 50 हो सकती है जाद रखना बहुत जादे में क्यूंकि सभी प्रेक्टिकल सकने लिट्रेंग अपने यह जितनी भी सिरी है जिसने से यूरी कर लिए उस कि यह अब्जेक्टिव में भी आता है और फिर अगला पॉइंट क्या रणिंगा पार्टनर्शिप सभी पार्टनर्यां उनके ब्याब पर कोई चला सकता है कि लिखा एक पर्दा पार्टनर्शिप एक बिजनेस कें भी कंड़क्ट बाइब और और वाइणीवन ओन ब्याब ऑफ आल ना मतलब इस ब्याप्षाय का संचालंज सभी साजेदारों दो रहा है या उनके ब्याब पर कोई एक कर सकता है कि रणिंग मतलब बाइब आल पार्टनर या एनिवन इसके बाद अनिमिटेड लाइबिलिटी हिंदे में काया तो असीमिट दाइट देखो आपको पता कम से कम दो लोग मेक्जिमम पचास लोग पार्टनर बन सकते एक बिजनेस में मतलब इन दो से पचास के बीच में भी आप इसली ट्रेस कर सकते हो जब भी कोई पार्टनर से बिजनेस चालू करता है तो पर्सनली लायबल रहता है कि अगर इसका अच्छा बुरा इन्हें भरना पड़ेगा यादि इनके बिजनेस से पब्लिक को जन्हां जनता को कुछ नुक्सान हुआ तो इन्हें उन नुक्सान क ए बी सी तीनों ने पास पास लाक रुपे मिला कर एक बिजनेस चालू करा यह बिजनेस क्या था इन्होंने फ्रोट बिजनेस चालू करा था हो शक्ता ए और बी को नहीं पता है कि नहीं कोई फ्रोट करके भाग दिया पेशा लेके लाग हो और यह दो पार्टनर फस गए अब जनता ने इनके उपर केस करा क्लेम करा जैज ने बोला कि वह इनने 15 लाग रुपे आपको जनता को देना पड़ेगा जबकि इनको क्या करना पड़ेगा पंदरा लाग रुपे जनता को देना पड़ेगा इनका करेंगे अगर पेसा नहीं है जो में देना रहता है की जो में देना रहता है लेकंनी लायविटी थी करें लीमिटेड रहती है अगर इनके काड़न किसे को नुक्सान हुआ है तो इनको परसों सेल करके भी लायविटीजिक में पुरा करना पड़ता है कोई लिमिट नहीं इनकी कि यह ओते है अनलिमिटेड लाइब लिगे और कि अहां एजन्सी रिलेशन्सी अजन्सी अध्रियोशन्सी और देखो बिजनेस पार्टनर सी बिजनेस और पार्टनर के बिच में कैसा रिलेशन रहता है ओनर और एजेंट का एक तरीके से पार्टनर क्या माने जाते है इस बिजनेस के एजेंट माने जाते है तो इनका रिलेशन किसका रहता है, ओनर और एजेंट का, इनके वीच में जो रिलेशन बनता है, वो एजेंसी रिलेशन सिप मानी जाती है, एक तरीके से, क्योंकि आपका, जैसे मेरा कोचिंग है मार दर्शन, तो मार दर्शन अलग है में अलग हूँ, तो हम दोनों के वीच में जो रिलेशन बना है, वो किसका ओनर और एजेंसी का, एजेंसी रिलेशन सिप बना हुआ है, तो पार्टनर्सी बिजनेस में, बिजनेस का और पार्टनर्स का जो एक्शल में ओना रहते हैं, उनका रिलेशन सिप कैसा होता है, एजेंसी रिलेशन कि रेके हिस्तों का हस्तान तरण ट्रांसफर ओफ इंट्रेस्ट ओफ इंट्रेस्ट आप तीनों बिजनेस चालू कर रहे हो और अचानक आपने क्या करा बिजनेस छोड़ दिया आपको कई आपकी गौर्णमेंट जोब लग गई तो आपने सचा बिजनेस कोन करें में तो गौर्णमेंट जोब में जो और आपने आपके वियापर के अपनी सिष्टर को पार्टनर बना दिया किनि कल से क्या आज तुम चलिए हो मेरी जागा अब में अपने जोब पर देलियाते हो बाकिन दोनों को पता ही नहीं कि आपके शिष्टर पार्टनर बन गई है मतलब आप अपना राइट ट्रांसफर नहीं कर सकते जब तक यह दोनों राजी नहीं होंगे तब तक आप नहीं पार्टनर से अपना कोई भी राइट किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकते इसमें एची ध्यान रखना कि आप अपने राइट को ट्रांसफर नहीं कर सकते ना बिदाउट कंसरेंस ओफ आल पार्टनर तभी हो सकता है इन दोनों कि आपके सिस्टर से नहीं बनती हुआ है इसमें को सा पॉइंट है एट नमर का हिंदी में काया तो प्रथक अस्तित्व का अभाव कि एसा माना जाता है कि पार्टनर्सिप बिजनेस और पार्टनर्स दोनों एक है अलग-अलग नहीं मानते जब कि कंपनी में उल्टा रहता है कंपनी में लाइबिलिटीज भी लिमिटेड रहती है सेपरेट एंटिटी भी रहते हैं किंग फिशर और मालिया दोनों अलग-अलग एंटिटी मानते हैं मालियन अगर ग्लति करें किंग-फिशर को कुछी भी नषि अभी भी चल रही है विषंका यह क्योंकि सेप्रेट एंटिटी आगर दोनों सिंगल हैने का पूर्व जब गढ़ा चुछ गढ़ा, जबकि पार्ट्नर सीप में नम्मर औरप्ट्नर लीटेड है इसलिए पार्ट्नर clauses बिजनेस और तो यह कहता है चिल और फिर फिर्ट दोनों को एक ही माना जाता है इसकिथै कि प्रोप्सक्रा। नंबर व पार्टनर्स मिनिमम दो मेक्जिमम पचास ठीक है फिर रनिंग विजनेश तभी पार्टनर्स या नके व्याप्पे कोई एक अर्निंग प्रोफिट इसका में वो डिप का अर्निंग प्रोफिट हो अनलिमिटेट लाइविलिटिस बता सकते नो सेप्रेट एंटिटी हुए इनकी किनी चार विशिष्टाओं का वढ़िवन कीजिए तो बड़े यह आ सकता आपको कि देख लो इनमस आपको कौन-कौन से पॉइंट चार अच्छे लग रहे पास पॉइंट लिख लो आप इसके कर दो इस था कि स्टार्टिंग के पास कि नीचे भी करना पड़ेगा उबजेक्टी में आ सकते वेड़ा यह सकता यह सकता अब्जेक्टी में लाइब लिटिस का असकता है निश्म आपच्छलम मतलब एक नमबर का अबजेक्टिम नहीं चुतने चीश्च में जो वीडियो देख रहे हैं और पाउस करके लिख सकते हैं करके लिख सकते हैं पार्टनर इन फार्म एक फर्म में कौन-कौन विक्ति साजेदार बन सकते हूं में भी आपार्टनर इन फार्म प्रिक्ष्ट पहले तो एक तो बना दिया बिजनेस चाल हुए तो बिजनेस तो बहुत सारी प्रॉब्लम से यह कि एक्वल में जच को लग रहा था किया इसे तो पार्टनर्स मानना ही नहीं चाहिए त्रॉब्लम से अफरें जब पार्टनर है अब इसे नहीं अच्छे और पार्टनर आपके ऐसे नहीं चाहिए तो एक यह को पकड़ लें जेल में बन कर दें कि यह कर सकते क्योंकि पार्टनर्शिप की डेफिनेशन में क्या अनलिमिटेट लाइबिलिटी इनके दायत पास ही मी थे अगर इनकी बज़े से जन्ता को नुफसान होगा तो इनके घर के बरतन बेश की पेसा रहना पड़ेगा यह था लेकिन बाद में पता चला जो स्टीए कित्ते शाल क है पास साल का चोटए से बच्चे लाइन अ अब जैन्ज को दिख रहा है स्ट्था इसको पार्टनर किसे बना दिया हैत हर र्याइं थे ने था कि ऍुल में यह सब और उससे ज्यादा का वहां 31 साज़दार बन सकता है जिसके आयो 18 वर्ष या उससे अधिक हो चुकी है तो वह व्यक्ति साज़दार बन सकता है तो भारत देशे कुछ ना कुछ जुबार लगा लेते हैं चलो इस बार भी इन्होंने पार्टनर बना लिया एक्स वाई जेड एक्स और वाई ने बहुत चुना लगाया लाखों करोडों कमाया फिर भाग गए पुलिस आई दरना दिया जेड को पकड़ा देखा भाई जेड तुमर कि तीए चोबिस साथ चलो ठीक है पार्टनर है अनलिमिटेड लाइबिलिटिस इसको पकड़ के ले पुलिस के पास अब जच के सामने है गया और जाके इसने कुछ जैसे ही बोला तो समझ में आगे है क्या पागल दिमाग से पागल है तो उस देखती को अफिर उन्हां ने क्या बोला क्या पब्लिक में डिस्प्यूट करा इसके पर और मतलब जैसे भी सवाल पुछे बकिल आपने सर क्या बोला था आपको पता बकिल एसे कॉशन करता है आपने पार्टनर से पेट में डिवाइन किया था अठरा साल से बढ़ा होना चाहिए चोबिस साल का है मतलब इससे माना जाए कि एक मतलब पार्टनर है इसकी लाइब अनलिबिटेड है तो इसकी संपत्या बे तो क्या कर रहा है जज यह देखो सुप्रिंग कोड का जज क्या उस्सी बगत अगर चाहे तो कानुन में बदलाप कर सकता है छूटे मोटे जैसे निरवया निरवया रेप और उसमें भी हुआ था ठीक है उसको बच्चा मान लिया था क्योंकि उसकी उमर है अठरा साल से कम थी तो ले नावाली के इसको नावाली की जेल में पुचाया जाए तो इसको बालिक में गिना जाएगा मतलब इसका क्राइम एक संगिन क्राइम माना जाएगा और उससे बड़ों की जेल में ही दिया पुचाया जाएगा बाल सबा सुधार ग्रह आता है वो जो बच्चे छोटे बच्चे क्राइम करते ना तो उनको सुधारने के लिए कि स्कूल स्काइब का बना रखा है उनमें उनको सजादी जाती है उनमें उनको सुधार कारिवाई की जाती है आप तो यह कितना है मतलब साउन माइंड का ना हो इसलिए स्वाष्ट मस्तिस्क का हो 18 साल से बढ़ा हो चला आप तो कोई समस्या नहीं फिर विजनेस अब तो नया चालू करा एबी सी हो गया एक्स वाई जेड हो गया आप क्या ना ले ले पीक जीवार कि बहुत असाने से काम कर रहे थे अब यहाँ पर पी और क्यूत्ते मानदार से राद दिन काम कर रहे थे यह भी अठ्रा साल का है मेंटली साउंड माइंड है सब ठीक है लेकिन यह नेटवरलाल ने प्रोड सा भारत का जिसने ताज मेल बेच दिया था और भाग गया था अपने भारत का केस था अंग्रे जुन आये थे ताज मेल देख रहे ते बहुत सारे अब पता है कि इस तरी के फ्रोड मिल जाते बॉम्मे में चलिया और इनसान बेच देते खड़े-खड़े वह तो इसने क्या करा कि कोई एक भारत दूसरे देश का प्रिंश आ गया उसके पास करोरो और वो रुपे वह भारत ने इंवेस्ट करना जाता है तो नकली उसने इंप्लोई लगा दिये करिवन 40-50 लोगों की टीम तयार कर ली कोटोड मिना के ताज मेल का आसपास खड़ा कर दिय इंप्रोड करना और जब वो उनके साथ आया डील करना तो उसको लगा कि सही में ताज मेल इसी का और वो राजा est हैं यद्धि इ fentra करके भारत में जब जान तो ने तुक्ष मतलबम इसका रख चुब लोगों को चुन लाता यहां पर इस बिजनेस में गया घपले कर फिर भाग गया तो यह फ्रोड था अब इन्हों ने राट दिन काम कर आप पता चला जिन्हों ने इन्हों जिनको मतलब जिसे पार्टनर बनाया इसके पर पहले ही बहुत सारे प्रकरंट दर्जे बहुत सारे कैसे चल रहे फ्रोड के अब इनको पता नहीं था देखो जो फ्रोड करने वाला बंद इसता परफेक्ट रहता न उसको आप जैज़नी कर पाओगे आएगा प्रोपरली बिजनेस की पूरी बाते करेगा डिल अच्छी करेगा बात में पता चलेगा जो भी लाखों को डूरों का चुना लागा के भाग जाए का पर जैज़ने क्या करा पर तिसरा आला कि उससे हमारे देश के संभीधान द्वारा या सुप्रीम कोड या कोड के द्वारा उससे अनुबंद करने के लिए आयोग के गोशित ना कर दिया गया इनकेपेबल फोर कोंट्रेक्ट बाइ लौ एन बाइक कोड हमारे देश के कानून या कोड द्वारा अनुबंद कर दे के आयोग गोशित ना कर दिया गया कि यह तीनों सर्थ जीश बंदे ने पूरी कर ले क्याटरा साल से ज्यादा है साउंड माइंड का है और गौवर्मेंट के द्वारा कॉंट्रेक्ट करने के लिए वेलिडे अगर तीनों कंप्लीट कर देता तो भाई वेन हो चाचा चाची हो बाप बेटे हो कोई भी रिष् सकता है कि असक्ता है या नियुकर देशिम्षिक तो भी हो सकता है आइस पे Final और बंधा पूरी हो जातीं तो कोई बंदा पाटनर बन सकता है हाला कि हर्त कंट्री के रूल्स जो लोई अलग अलग होते हैं अब मालिया ने भारत में इत्ते फ्रोड करें बहाँ पे दुसरे देश में तो अराम से कर रहा क्योंकि बहाँ पे उसके नाम का कोई क्राइम नहीं है और बहाँ के उसे सिटिजेंशिक मिल गई है तो कोई भी द अपने देश के नागरी को इत्ती आसानी से सोपता नहीं है अगर कल से पाकिस्तान आ जाए और मुझे बोले कि पाकिस्तान डिमांड कर दे नहीं हमें तो बंदा चाहिए कि हमारे वहां पर कुछ क्राइम करा हुआ है लेकिन भारत सरकार एक बंदे को भले से बिश्पी आपको पता होना चाहिए देखो कहा लिखा इस पर इसमें नहीं बिटा है यह यह पेंज नमा 63-63 पर हुँ में भी आपार्टनर इना फर्म क्या लिखा आप पार्टनर सीबिस फॉंभाई एग्रिमेंट अमोंग दा पार्टनर साजारी का जन्म समझोती से होता है साजारों हैंस दा पार्टनर सुट भी कंपोनेंट्स एनफ तो इंटर इंटू एन एग्रिमेंट तो एक साजारी समझोते में प्रवेश्च करते समय इन बातों को आप ध्यान रखेंगे पार्टनर का दा पर्सन फूट भी एन एडल्ट एडल्ट का मतलब यहां पर मश्ट भी आफ एटलिस्ट एटीन एयर कम से कम अटरा साल का हो गया हूं पर्सन सूट भी मेंटली ऑफ साउंड माइंड व्यक्ति साउंड माइंड का हो स्वस्त मस्तिस का ही आपलिक में शी मस्ट नोट हैब बीन डिकलियाड इनकेपेबल पोर एग्रिमेंट और कॉंट्रेक्ट बाइक को और लो हमारे कोड के द्वारा है कानून के द्वारा अनुबन करने के लिए अयोग्य गोशित ना किया गया हूं ठीक है इस नोट एबल तो कम्प्लीट विज एने अफ इस कंडिशन देन है और सी कैननोट इंटर इंटू आप पार्टनर्सिप यादि कोई वंदा तीनों मे अब यह जाएगा तो पांचे महीने बाद पार्टनर मतलब एडल्ट बन जाएगा तो कई बार कुछ बिजनेसमें ने से करते 17-17 साल के बच्चे को भी पार्टनर बना लेते छे महीने तो यसी निकल जाएगा बर अनपॉशनेटी वहाँ पर कुछ ऐसा एक्सिडेंट हो ग तो बेटा याली लाइन हटा देना आप लिखो के कहाँ से देखो यह से आप पार्टनर सीप इस फॉर्म से लेके यह तीन रूल्स लिखना तीनों कंप्लीट होने के बाद सबसे निकली लाइन हेविंग से एविंग इस कंडिशन फुल्फिल उप्रोग्त सर्तों को पूरी करने वाला एनी परसेंट कें बी आ पार्टनर पार्टनर बन सकता वेदर दे आर ब्रदर शिश्टर भाईवेन हो फादर सन हो पाप बेटे हो हस्वेंड बाइफ हो पति पत्ने टू सिश्टर हो टू फ्रे अब इनको तो थेयरी जब प्रेक्टिकल से सामने आते आएंगे डीड़ वाले तब बताऊंगा मैं छोड़ना एक भी नहीं अपने इस एप्टर में से थेयरी कि अब आएक पाट्रसिप बीट के अपना अकांटिंग की बात करते हैं देखो एक सिंगल अगर मेरा प्रोपराइटर इस इंगल बिजनेस है पाट्रसिप बिजनेस निए तो मैं क्या बनाओंगा ट्रेडिंग अकांट फिर बनाँगा प्रॉफित और लोस्ट अकाउं एक ट्रेडिंग अकाउं से क्या निकालते थे तू ग्रोस्ट प्रोफिट को ट्रांसफ़र करते थे वाई लोस्ट में और यहां से निकालते ते तूने ड्रॉफिट अगर मेरा सिंगल बिजने से मतलब सोल प्रोप्राइटर हुँ एकल स्वामी हुँ तो इस प्रॉफिट को पूरा में घर पर लिजाओंगा लेकिन अगर मेरा बिजनेस्ट पार्ट्र की बाटना पड़ेगा पार्ट्नयस के भीष्च में पर्तनर्स के बीस्त मेंें प्रोफिट बातने के लिए एक अलग से अकाउंट खूल आ याता जिसका नाम है प्रोफिट ईर लोफ है एप्रोप्यशен डीव मतलब इस इस प्रॉफिट को भी हम ट्राइंसफर कर देजें कहां पर एक और अकाउंट बनाते जिसका नाम है व्हे ईप्रोपीट्ट जो सै हमें और एफ़ उठांकि पार्टनर दो मिलता क्या क्या है आज आज पर और इस पहले पार्ट्नर्स को जो चीज मिलते वो देखते सब्से पहले पार्ट्नर्स को मिलेगी इंट्रेंश पर ऑउन कि एक पीटर पर डिशा है शेवानी है और आपका ना क्या कॉमल पार्टनर निर्ट है प्र 억म इन बीजन चालू कर Хाइव तीनों नहीं बहुत लगा यह अपर यह कि तो भी मुझे इंटरेस्ट मिल्ता है तो पास लाग रुपे मेरे बिजनेस में तो यहां से भी मुझे ब्याज मिलना थी है, तो इस नेट प्रोफिट में से जो मिने पेशा लागा इसको पर इंट्रेस्ट मिले, आप दोनों भी एगरी होगे यहां ठीक है, देना चाहिए, आपको पास पर दे तो फिर मुझे 3 ला मतलब आपकी इंकम का सबसे पेली क्या होगा, सोर्थ इंट्रेस्ट ओन केपिटल, क्लियर है, तो सबसे पहले पाटनर्स को क्या मिलता, पुंजी पर व्याज, इंट्रेस्ट ओन केपिटल, हिंदी मीडियम बाले भी इंग्लिश में ही समझाएंगे, क्योंकि प्रेक्टिकल मतलब पार्टनर को दूसरा क्या मिलेगा, इंट्रेस्ट ओन लोन, इंट्रेस्ट ओन लोन, यह पार्टनर को क्या क्या इंकम होती है, अपने इंकम की बात करें, पार्टनर्स की, ठीक है तो दुसरी इंकम क्या होगी इंट्रेस्ट ओन लोन मलस्वी पेटा इधर देखा भी बुक की जोरत नहीं है इंट्रेस्ट ओन लोन चीर तिस्तरा हां क्या होगा अभी जो बिजनेश चलाते थे लाइक वो मेडिकाल शोप का इग्जामपल चल रहे थे उसका पूरा नोलेच इसको था कॉमल कुई था कि साल भरत कॉमल ने ही राद दिन मेहनत करें शोपे बेठे और पुड़े सेल आउट करा जो भी प्रॉफिट हुआ को मल की वज़ेसी हुआ अब प्रॉफिट बाटने की बात आईए तो शिवानी लिक्षा आप शिवा लाइक शिवानी का रेशो जा रहा है पास तीन और कॉमल का दो मतलब कॉमल को प्रॉफिट होत कम मिल रहा है और इनकी मेहनत ज़्यादा है प्रॉफिट बाटना आता आपको 532 में देखो केसे बाटते प्रॉफिट लाइक बिजनेस को किता प्रॉफिट हुआ अच्छी अजार उतने का प्रॉफिट हो इस अच्छी अजार को किस रिश्म बाटना पास की दो के रिश्म बाटना है मतलब पास तीन आट और दो दस पास बटे दस तीन बटे दस और दो बटे दस के रिश्म बटेगा मतलब शिवाने को अच्छी अजार का कित्ता मिलेगा फाइव वाई टेन दिशा को 80,000 रुपे का 3 by 10 मिलेगा तीन बटे 10 और कोमल को 80,000 रुपे का 2 बटे 10 मिलेगा आठा बज़े 40,000 रुपे प्रॉफिट किसको मिलेगा? शिवानी को 24,000 रुपे दिख्षा को मिलेगा और 16,000 रुपे कोमल को मिलेगा कि यह प्रोफिट का अगें द्यानक ना इत्ता में लगा अब मेहनत कुछ ने करी थी कॉमल ने जादा और प्रोफिट सबसे कम किसको मिल रहा कॉमल को तो कॉमल डिस्पीट नहीं करेगी क्या कॉमल बोले कि बिने पेशा मानते मैंने दो लाक रुपे लगाया है अब सिवानी है अब मिल रहा है कि इसके ओपड़ को क्या दिद्ध़ जाएगी अजी को attack पार्म से सेल्री मिल रहा है तो सेलरी प्या होग सिब्सेल मिंप्रफिट पांट में लेकिन अगर आप पार्टनर को सेलरी दे रहे हैं तो प्रॉफिट एंड लोस्ट एप्रोप्रेशन अखांग में जाएगा पार्टनर सेलरी करने के लिए डिल करने के लिए मार्केट में भाग रहे हैं तो मुझे सेल पर कमिशन दो तो अगर कोई पार्टनर को कमिशन मिल रहा तो पार्टनर का कमिशन भी कहा पर जाएगा यहां पर प्रॉफिट एंड लोस्ट एप्रोप्रोप्रेशन अखांड में क्यूंकि कमिशन मिल किसको राप पार्टनर को अगर एजेंट का कमिशन है तो कहां पर जाएगा वह प्रॉफिट एंड लोस्ट में एक्स्पेंस माना जाएगा और क्या को यह से खर्चे जो भूल गए हो आप का पर प्रॉफिट एंड लोस्ट में लिखने के लिए तो खर्चों को आप यहां पर बता सकते हैं कि एनी कि अधर एक्सपेंस हो जाता कई वार प्रॉफिट एंड लोस अकाउंड आपने पूरा मना दिया नेट प्रॉफिट निकाल दिया बाद में पता चला कि एक महिने का रेंट बाग की था इस बार लिखना ही भूल गए तो वह आप यहां पर एज्जेस्ट कर सकते हो और एक्षल में जो आपको प्रॉफिट और बाट रहे हो है लाइक जैसे दो लाक रुफे प्रॉफिट आप बोलोगे कैसा नेट प्रॉफिट इसमें सब खर्चा घटा चुकि आप किसी को कुछ निदेना है इस दो लाक को कुन बाटेंगे हम भी बाटेंगे तो इस जो आपका बस्ता प्रॉफिट उसको बहते है डिस्रिबुटेबल प्रॉफिट वीभाजा नेओ ग्लाव कि नेट प्रॉफिट है आपने निकलेगा आपका इसको कौन बाटेंगे पार्टनर्स बाटेंगे किस रश्व में अपने जो भी डिफाइन क्या हो रेश्व और लाइक जिसा 532 बना रखा थै तो जोब्त बाट लेंगे तो प्रॉफिट वच्छेगा वह इस ते अबकिस प्रॉफिट के एट वा सेंद्ट ये टॉरा सबसे पहला, इंट्रेश्ट आन ड्राइंग्स आहारन पर व्याज ड्राइंग्स का मतलब पता, जब पार्टनर की बिजनेस का ओनर बिजनेस में से कुछ अपने परसनल यूज के लिए निकाल लेता है तो उसे ड्रोइंग केते हैं, आप तीनों बिजनेस के ओनर हो, तीक है, आपने बिजनेस से 5,000 रुपे ड्रोइंग करे थे, जवरत पड़ गए थी, अगर ये 5,000 रुपे आपको बिजनेस से नहीं मिलते हैं, तो आप किसी ओर से लेते हो, उसके बदले में आपको ब्याज द जेना पड़ता है 5 फारRIS तीन चार महिने वारे आपने बिजनिस को बास करें घंट करक्रें कहता है हुआ तो पैटा यह आपकी जफ से तो गई आपके लिए दरिकिन आपकी पार्टनर की विए क्या इंकम है इस तहूंस। के लिए इंकम आपके लिए के लिए इनकween आपके लिए क्या पन्जीय पर विह आज के टृच की करना पड़ी देना पड़ताई अब बस एक ही चीजे बेसे एक ही आता है एक जो रहे गुड्स बिड्रो वाइप आपने निकाला है तो भी वह है क्या हो जाएगा यहां पर माइनस दाएगा यह चीजे लेती इंकाम और एक्सपेंस से नर्मली देख लो इंट्रेस्वान केपिटल इंट्रेस्वान लोन पार्टनास की सेल्वी यह जाती है यह रहे किसी को कुछ पूछना है विड़ा पूछ सकते हो कि पूछ से तो कि कल से प्रेक्टिकल चालू करेंगे अपन प्रेक्टिकल कुछ भी नहीं छूटना चाहिए श्रीवानी आपको पूछता है उपसे बताना पड़ेका चाहिए अनि यह रहे हैfu कि आपको पौछ युरुपे सेल रों रखैंट देना था अपको बिजनेस का लेकिन आपी बिगते दिससे आपने प्रोफिट बता दिया पांद लना करना यह तो यहां पर हमें यहां पर लिखना ही पड़ेगा यह किसी पार्टनज के अकाउंट में पर बताना पड़ेगा क्यों कि आपको पता प्रॉफिट कि एज़ेस्ट कर रहो वासे सिस्टेंस को तो और एडि क्या पिर आपको पता है यहां डेविट में लिख रहे मतलब प्रॉफिट में से सब्सक्राइब तो बनेगा फिर पार्टनर्स के पिडिल अकाउंट बनेगा फिर प्रॉफिट एड़कूट बनेगा और लेकिन आमें तीनों अकाउंट इसलियो करना है क्योंकि बाकी के अकाउंट आगे के चेप्टर के लिए बेस बने हुए कि 11 की बैलेंसिट याद होगी तो प्रोब्लम होगी नहीं आपको कि आज कुण कुण से कोशन है पेला कोशन है डिफाइन पार्टनर्शिप दूसरा पार्टनर्शिप की करेक्ट्रिस्टिक सार्जारी की पिशिस्ता है तिसरा हूं में भी आप पार्टनर इना फ्रम ना करेक्ट हूं है